Hello everyone, welcome back to the channel Web4Click. और आज हम बात करने वाले हैं एडिट मोड में bevel tool के बारे में। तो एक क्यूब ले लेते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर करेंगे और चलते हैं ऑब्जेक्ट मोड में टैब बटन दबा के। यहाँ पे हमें इंसर्ट फेसेस तक के टूल में पिछली दो वीडियोस में कवर कर चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा यहाँ पे एक bevel tool है और अगर हम सेटिंग्स में जाएंगे और मॉडिफायर्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें भी एक bevel modifier मिलेगा। इंट्रोडक्शन के लिए मैं बता दूं कि ये जो मॉडिफायर्स होते हैं ये पूरी की पूरी शेप को चेंज करने के काम आते हैं। अगर मैं इसको सेलेक्ट करूंगा तो ये पूरी की पूरी शेप को राउंड कर देगा। तो फिलहाल इसको डीप में जब मॉडिफायर्स की क्लास करेंगे तब जानेंगे। अभी के लिए मेन चीज़ पे आते हैं, हमारा bevel tool. जब हम ऑब्जेक्ट को कहीं से गोल करना चाहते हैं तब हम bevel tool का इस्तेमाल करते हैं। मोस्टली हम एज से इसको गोल करते हैं, तो एज को सेलेक्ट करेंगे और देखेंगे कि हैंडल बन के आ रहा है। इस हैंडल को ऊपर नीचे करेंगे तो आप देखेंगे कि ये हमारा दो पार्ट में डिवाइड हो चुका है और मैं इस हैंडल को अगर छोड़ूंगा तो हमारी एक विंडो आ जाएगी। ये विंडो ही सबसे मेन है। यहाँ पे अगर मैं सेगमेंट्स पे क्लिक करूंगा तो ये इसमें सेगमेंट्स बढ़ा देगा और जितना हमें स्मूथ करना है ये उसकी राउंडनेस है उसको उतना स्मूथ करता चला जाएगा। सबसे पहला विथ है, कितनी विथ हमें रखनी है ऊपर से नीचे तक, ये उसको चेंज करेगा। शेप में अगर हमें ऊपर की साइड ले जाना है या नीचे अंदर की साइड ले जाना है, ये उसको शेप को चेंज कर देगा। बाकी इसमें जो इंडेक्स है ये कलरिंग के लिए इस्तेमाल होता है, इसको हम अभी यूज़ नहीं करेंगे। अगर मैं कस्टम पे क्लिक करूंगा तो <clears throat> मेरा एक ग्राफ बन के आ जाएगा। यहाँ पे मैं ग्राफ की हेल्प से इसको चेंज कर सकता हूँ। फिलहाल ग्राफ की कम ही ज़रूरत होती है तो हम वापस चलते हैं। अगर मैं शॉर्टकट से इसको चेंज करना चाहता हूँ तो मैं एज को सेलेक्ट करूँगा और कंट्रोल बी दबाऊँगा और इसे ऊपर या नीचे की तरफ अगर खींचूंगा तो ये मेरा चेंज हो जाएगा। और अगर मुझे इसके सेगमेंट्स या स्मूथनेस को चेंज करना है तो मैं स्क्रॉल व्हील दबाऊंगा और इसके जितने चाहें उतने सेगमेंट्स को स्मूथ कर सकता हूँ। और स्मूथ करने के बाद जैसे ही मैं क्लिक करूंगा वही विंडो मेरे सामने आ जाएगी। मेन चीज़ ये विंडो है। और एक चीज़ का विशेष ध्यान दें, अगर ये विंडो एक बार चली जाएगी तो फिर ये विंडो आपको वापस नहीं मिलेगा, फिर आपको कंट्रोल जेड करना पड़ेगा और कंट्रोल बी दबा के एंटर करेंगे तभी ये विंडो आपके सामने आएगी। अब इसमें हमें वर्टिसेस और एज दो चीज़ दे रखी हैं जिसे हम राउंड कर सकते हैं।
दूसरे ऑप्शन में Offset, Width, Depth, Percentage और Absolute, कई सारे ऑप्शन हमें दे रखे हैं जिनकी मदद से हम किसी भी कॉर्नर को राउंड करते हैं। तीसरा हमें विथ दे रखा है, कितनी विथ हमें राउंड करने के लिए रखनी है। चौथा है सेगमेंट्स। मान लीजिए अगर मैं इसमें आधे तक ले जाता हूँ, इसको राउंड करता हूँ, तो सेगमेंट्स कितने रखने हैं, कितने सेगमेंट्स, कितना स्मूथनेस उसमें रखनी है, ये इससे उसको स्मूथ करने के काम आता है। चौथा मेरा शेप है, शेप मैं बता ही चुका हूँ, इसको अंदर की तरफ ले जाएगा और इससे इसको बाहर की तरफ ले जा सकता। अब कंट्रोल Z दबाएंगे, वापस कंट्रोल B दबा के एंटर करेंगे और अब जानेंगे कि इसमें ये सारे ऑप्शन हमें क्यों दे रखे हैं। मैं आपको बता चुका हूँ कि 3D model दो तरह के होते हैं। एक CGI model जो मूवीज़ वगैरह के लिए इस्तेमाल होते हैं, इनकी कोई पर्टिकुलर नाप नहीं होती, इन्हें हम अंदाजे से बनाते हैं। दूसरे होते हैं 3D printing models. 3D printing models वो होते हैं जैसे कि कार का मॉडल अगर हमें डिज़ाइन करना है तो उस कार के मॉडल को 3D में डिज़ाइन करने के बाद उसको मशीन के द्वारा प्रिंट किया जाता है। जिस नाप का हम ये मॉडल रखेंगे उस नाप के द्वारा ही वो मशीन उसको प्रिंट करके निकालेगी। उस तरह के 3D printing models के लिए हमें बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं जिससे हम इसको पर्टिकुलर नाप से गोल कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इसमें परसेंटेज को सेलेक्ट करता हूँ और मैं चाहता हूँ इसके आधे हिस्से को मुझे राउंड करना है, गोल करना है, तो मैं इसको 50% सेलेक्ट करूँगा और ये मेरे आधे हिस्से को गोल करके दे देगा। देख सकते हैं आप। इसी तरीके से अगर मैं ऑफसेट सेलेक्ट करता हूँ, ऑफसेट, सबसे पहले ऑफसेट को समझ लेते हैं कि ऑफसेट होता क्या है। मैंने इस समय ये जो एज सेलेक्ट कर रखी है ये दो फेस से कनेक्टेड है, एक ऊपर वाला फेस और एक नीचे वाला फेस। अगर मेरा 1 मीटर का पूरा फेस है तो 1 मीटर इधर और 1 मीटर इधर मैं इसको राउंड कर सकता हूँ। तो 1 मीटर इसका इधर ऑफसेट है और 1 मीटर इसका इधर ऑफसेट है, इसका मतलब टोटल 2 मीटर मैं इसको राउंड कर सकता हूँ। तो 2 मीटर पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो मैक्सिमम यानी पूरे को ये 2 राउंड कर देगा। अगर मुझे 1 मीटर पे इसको राउंड करना है तो ये 1 मीटर ऑफसेट पे इसको राउंड कर देगा। तो हमेशा ऑफसेट 1 या 2 में काउंट होता है। अगर मैं 1 रखूंगा तो ये इसके हाफ को, और अगर मैं 2 रखूंगा तो ये इसके फुल को राउंड कर देगा। और इसी तरीके से अगर मैं इसको मैनेज कर सकता हूँ, अगर मुझे इसका 1/4 हिस्सा राउंड करना है तो मैं इसमें 0.50 एंटर करूंगा और इसका 1/4 हिस्सा राउंड हो जाएगा। कंट्रोल B दबा के एंटर करेंगे तो ये विंडो सामने आएगी। तो ये हमारा ऑफसेट हो गया। अब जान लेते हैं विड्थ और डेप्थ। सबसे पहले डेप्थ को जानते हैं। ये जो हमारा एज है इसको मैक्सिमम हम राउंड कर सकते हैं यहाँ तक। दिखा देता हूँ मैं अभी आपको। इसके लिए मैं इसमें राउंड करता हूँ और इसको जो सेगमेंट है उसमें 2 सेगमेंट लेता हूँ जो इसमें मिडिल में है।
अगर मैं इसको पूरे को राउंड कर दूंगा यहाँ तक, और ये जो इसका कॉर्नर था इसको अगर मैं नीचे लेके आता हूँ तो आप देखेंगे कि ये मैक्सिमम यहाँ तक जाएगा, इससे नीचे ये नहीं जाएगा। और ऊपर तक ले जाऊंगा तो ये अपनी पूरी पोजीशन में आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि जब मैं किसी एज को सेलेक्ट करता हूँ तो वो उसको किसी एक फेस के एक कोने से दूसरे कोने, जिसको हम डायगोनल बोलते हैं, इतनी डेप्थ में उसको राउंड कर सकता है। और एक डायगोनल का जो नाप होता है वो होता है √2। अगर हमारा 1 मीटर का क्यूब है तो 1 इंटू √2, √2 की वैल्यू 1.42 होती है, यानी कि जो डेप्थ है उसकी मैक्सिमम 1.42 तक जा सकती है। तो कंट्रोल बी दबा के एंटर करूंगा तो मैक्सिमम डेप्थ उसकी अगर मैं 1.42 दूंगा तो ये पूरे को राउंड कर देगा, और अगर मैं इसको आधा करना चाहूँ तो उस हिसाब से मैनेज कर सकता हूँ। 1.42 इसकी मैक्सिमम लिमिट है, 1.42 मैक्सिमम यहाँ तक ये इसको राउंड कर सकता है। अगर मैं इसमें सेगमेंट को नीचे की तरफ ले जाऊंगा तो ये इसको मैक्सिमम यहाँ तक राउंड करेगा, इसके ऊपर नहीं करेगा। तो ये कॉन्सेप्ट है डेप्थ का। इसी तरीके विड्थ का कॉन्सेप्ट लेते हैं। डेप्थ में आपने देखा कि डायगोनल इस तरीके से इसने लिया, लेकिन अगर विड्थ की बात करें तो ये दो फेस से कनेक्टेड है, एक ऊपर वाला फेस और एक नीचे वाला फेस। तो एक डायगोनल ऊपर वाले फेस का और एक डायगोनल नीचे वाले फेस का, यानी √2 प्लस √2 यानी कि 2.84। कंट्रोल बी दबा के एंटर मारेंगे तो 2.84 इसकी मैक्सिमम लिमिट है। अगर मैं इतना एंटर करूंगा तो ये इसको पूरे को राउंड करेगा, और जितना मैं कम करना चाहूँ उतना मैं अपने हिसाब से कम कर सकता हूँ। इस तरीके से ऑफसेट अगर मुझे सेट करना है <clears throat> तो क्यूब चाहे 1 मीटर का हो चाहे 10 मीटर का हो, मेजरमेंट वो 1 मीटर के हिसाब से लेता है। अगर मुझे ऑफसेट रखना है एक आधा करना है तो 1 दबाऊंगा, पूरा करना है तो 2 दबाऊंगा, या <clears throat> 1/4 या जितना भी रखना है उसी हिसाब से मैं इसको राउंड कर सकता हूँ। इसी तरीके से अगर मैं परसेंटेज में रखूंगा तो 50% अगर मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो ये इसके आधे हिस्से को राउंड कर देगा। अगर मुझे विड्थ या डेप्थ में राउंड करना है तो मुझे डायगोनल्स पे लेना पड़ेगा। विड्थ 2 डायगोनल्स को लेता है यानी 2.84 पे इसको मैक्सिमम करेगा, और डेप्थ एक डायगोनल को लेता है यानी 1.42 को इसको मैक्सिमम करेगा, और इससे कम पे ये इसको हाफ कर देगा। एब्सोल्यूट ऑफसेट की तरह काम करता है। अब परसेंटेज और एब्सोल्यूट ये इनसे कैसे अलग हैं ये जान लेते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले कंट्रोल जेड करके इसको पोजीशन में लेते हैं और शिफ्ट ए दबा के एक सिलेंडर लेते हैं, उसको इधर लेके आते हैं। अब एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना कि कभी भी हम एज को अगर सेलेक्ट करते हैं और इसमें जो हमारा एब्सोल्यूट और परसेंटेज है ये तभी काम करेगा जब उस एज से 90 डिग्री पे दूसरी एज कनेक्टेड हो। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो एज 90 डिग्री पे कनेक्टेड हैं जो इसको राउंड करने के काम आए दूसरे। लेकिन अगर मैं सिलेंडर की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसमें 90 डिग्री पे हमारा कोई भी एज कनेक्टेड नहीं है, तो यहाँ पे परसेंटेज और एब्सोल्यूट काम नहीं करेंगे। अगर मैं कंट्रोल बी दबाऊंगा और इसमें परसेंटेज से बढ़ाने की कोशिश करूंगा तो आप देखेंगे नीचे की तरफ ये जा रहा है। यहाँ पे विथ, डेप्थ और ऑफसेट भी काम नहीं करेंगे क्योंकि ये भी एक ही डायरेक्शन में जाएंगे जो कि हमारा नीचे की तरफ है। लेकिन जैसे ही मैं ऑल्ट दबा के पूरे लूप को सेलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल बी दबाता हूँ तो मेरा ऑफसेट, विथ और डेप्थ इनको मुझे अब पोजीशन मिल गई है, गहराई इनको मिल चुकी है, तो ये इसको राउंड करने के लिए एक्टिव हो चुके हैं। अगर मैं इसमें इसको राउंड करने की कोशिश करूंगा तो ये इसको राउंड करेगा। ऑफसेट में, विथ में अगर इसको राउंड करूंगा तो भी करेगा, डेप्थ में अगर करूंगा तो भी करेगा, क्योंकि इन तीनों को अब एक गहराई मिल चुकी है बीच में। लेकिन अगर मैं परसेंटेज को सेलेक्ट करूंगा और इसको करने की कोशिश करूंगा तो ये इसमें काम नहीं करेगा। बाय डिफॉल्ट आपको ऑफसेट मिलेगा, यहाँ पे ऑफसेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब चलते हैं एक एग्जांपल वर्टिसेस की तरफ। अगर मैं वर्टिसेस को सेलेक्ट करता हूँ और शिफ्ट ए दबा के एक प्लेन ले लेता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ आर दबा के वाई डायरेक्शन में 90 डिग्री पे, 90 दबाते ही ये 90 डिग्री पे रोटेट हो जाएगा। फोकस में ले लेता हूँ इसको। अब मैं चाहता हूँ इसकी दो वर्टिसेस को, ऊपर वाली वर्टिसेस लेता हूँ और इनको अगर मैं गोल करना चाहूँ तो मैं कंट्रोल बी दबा के एंटर करूंगा, विंडो लेके आऊंगा और यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करके गोल कर सकता हूँ। अभी आप देख रहे हैं गोल नहीं हो रहा है, इसका रीज़न ये है कि मैंने ऊपर अभी वर्टिसेस सेलेक्ट नहीं किया हो। जैसे मैं वर्टिसेस सेलेक्ट करूंगा और इसको गोल करने की कोशिश करूंगा तो आप देखेंगे कि ये इसमें गोल कर देगा। अगर मैं परसेंटेज सेलेक्ट करता हूँ <clears throat> और इसको 100% कर दूंगा तो ये इसको इस तरीके से मेरे सामने देगा। वो इसने इसको यहाँ तक लास्ट तक गोल कर दिया। लेकिन अगर मैं इसको गोल करना है आधे तक तो 50% तक मैं इसको गोल कर सकता हूँ बड़े आराम से। और अगर मुझे इसके सेगमेंट कम करने हैं तो मैं इसके सेगमेंट कम करके और भी इसमें स्मूथनेस कम या ज़्यादा कर सकता हूँ। तो इस तरीके से bevel tool का इस्तेमाल होता है। अभी मैं अगर इनको वर्टिसेस को सेलेक्ट करूँगा और इनको अगर राउंड करना चाहूँ, फोकस में ले लेता हूँ, तो कंट्रोल बी दबा के एंटर मारूंगा और परसेंटेज में तो ये काम नहीं करेगा, मुझे जाना पड़ेगा ऑफसेट में और यहाँ पे मैं इसको राउंड कर सकता हूँ। विथ में भी ये काम करेगा और डेप्थ में काम करेगा।
तो इस तरीके से ऑफसेट मैं बता ही चुका हूँ, अगर 1 रखूँगा तो ये, अगर मुझे आधा करना है तो 1 रखेंगे, और अगर मुझे पूरा करना है तो ये लास्ट तक इसे कर देगा, लेकिन इसकी शेप बेकार हो जाएगी। तो मैं 2 दबाऊँ, आप देखेंगे इसने शेप को चेंज कर दिया है। फिलहाल मैं 1 रखता हूँ। I hope कि bevel tool आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम इसको कॉर्नर को राउंड करते हैं। कंट्रोल बी दबाएंगे विंडो में, और ये सारे ऑप्शन किस तरीके से काम करते हैं ये भी आपको समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे लूप कट के बारे में। अब वन बाय वन हम टूल्स के हिसाब से चलेंगे और जल्दी से इन टूल्स को ख़त्म करने के बाद मॉडिफायर कवर करेंगे और जल्दी से जल्दी एनिमेशन की क्लास शुरू करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.